Hello Traders, Thank you for downloading our application Smart Delta आज हम बात करेंगे higher high screener के बारे में जो stocks uptrend में है उसे find करने के लिए ये screener design किया गया है ये screener current candle के high को previous candle के high से compare करता है और चेक करता है कि current candle का high previous candle के high से उपर है या नहीं और साथ ही साथ ये भी चेक करता है कि current candle का लोग previous candle से high है या नहीं और अगर ये दोनों condition satisfy होगी तो ही वो stock का name higher high screener show करेगा जैसे कि हम screen पर देख सकते हैं ये screener by default तीन candle के basis पे data show करता है तीन candle से मेरा मतलब है कि last तीन दिन का high and low अगर आपको तीन दिन से ज्यादा या फिर कम दिनों का data चाहिए तो आप filter apply कर सकते है फिल्टर apply करने के लिए यहां से अब दो दिन से लेके नौ दिनों तक के data के लिए फिल्टर यूज़ कर सकते हैं सपोज मैंने किया पांच दिन के लिए तो दिखा रहा है कि no results higher है मतलब कि last 5 दिन से कोई भी stock में ये condition satisfied नहीं की है अगर मुझे filter apply करना है तो मैं यहां से भी filter apply कर सकते हूँ अगर मुझे screen share करनी है या refresh करनी है तो उसके लिए भी options available है अगर मुझे जानकारी चाहिए ये screener के बारे में तो वो भी दिया गया है सो ये सब बाते हुई higher high screener के बारे में और screeners की जानकारी के लिए stay tuned on the channel for more updates thank you